आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे जून 2023 के एग्जामिनेशन फॉर्म के बारे में और उसके उसके अंदर ASSIGNMENT SUBMISSION के बारे में। तो आप इस वीडियो को इसलिए पूरा ज़रूर देखें, अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप इग्नू के स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये जान लेते हैं कि जून 2023 के जो एग्ज़ाम्स हैं आपके, वो पहली जून से शुरू हो रहे हैं, जिसके बारे में हमें जानकारी आपकी जो सेकंड टेंटेटिव डेट शीट आई है उससे मिल जाती है कि उसमें बताया गया है कि आपके जो एग्ज़ाम्स हैं जून 2023 के, वो पहली जून से शुरू हो रहे हैं। साथ में उसमें एक जानकारी और दी गई है, वो दी गई है एग्ज़ामिनेशन फॉर्म के बारे में, जिसमें बताया गया है कि एक मार्च से आपके जो एग्ज़ामिनेशन फॉर्म है वो भी आपके लिए जारी किया जा सकता है। आप जानते हैं कि आपको किसी भी सब्जेक्ट का एग्ज़ाम देना होता है, किसी भी session में एग्ज़ाम देना होता है, तो सबसे पहले उसका एग्ज़ामिनेशन फॉर्म भरना होता है। आपके लिए जो फ़ीस रहेगी वो एक सब्जेक्ट की टू हंड्रेड रुपीज़ फ़ीस होती है, यानी कि आपको अगर एक सब्जेक्ट का एग्ज़ाम देना है जून 2023 में तो आपको टू हंड्रेड रुपीज़ की एग्ज़ामिनेशन फ़ीस जो है वो देनी पड़ेगी। अगर पाँच सब्जेक्ट का एग्ज़ाम देना है तो टू हंड्रेड इंटू फाइव यानी कि वन थाउजेंड रुपीज़ आपको फ़ीस देनी पड़ेगी। जब आप एग्ज़ामिनेशन फॉर्म भरते हैं तो आपको सारी डिटेल्स उसमें पहले से ही फिल होती हैं। आपको उसमें दो चीज़ें जो मेनली जो होती हैं वो फिल करनी होती है। एक तो आपका आप, जो एग्ज़ामिनेशन सेंटर होता है कि आप एग्ज़ाम कहाँ देना चाहते हैं, ठीक, और दूसरा आप कौन-कौन से सब्जेक्ट का एग्ज़ाम देना चाहते हैं। तो ये दो चीज़ें जो होती हैं आपको अपने मन से भरनी होती हैं, जो भी आपके लिए कन्वीनियंट हो, जो भी आपके लिए सुविधाजनक हो। उसके साथ साथ आपके लिए वहाँ पर ASSIGNMENT SUBMISSION का भी ऑप्शन आता है कि असाइनमेंट सबमिट आपने किया है या फिर नहीं। आपके जो ASSIGNMENT SUBMISSION होता है वो कंपलसरी होता है आपका किसी भी सब्जेक्ट का, यानी कि आप उसके थ्योरी एग्ज़ाम अगर दे रहे हैं तो आपको आपका असाइनमेंट भी सबमिट करना होगा उस सब्जेक्ट का। हो सकता है कि जब आप एग्जामिनेशन फॉर्म भर रहे हो उस समय तक आपने अपने असाइनमेंट्स को सबमिट ना किया हो, फिर भी आप जो उसमें ऑप्शन आता है उसमें येस ही क्लिक करेंगे कि हाँ मैंने अपने असाइनमेंट्स को सबमिट कर दिया है। उसके बाद जो टाइम आपको मिलेगा, आप जानते हैं कि तीस दिन का समय मिलता है आपको एग्जामिनेशन फॉर्म भरने के लिए, लेकिन आपका असाइनमेंट सबमिट करने के लिए आपको दो से तीन महीने का समय मिलता है। तो उसके बीच में आप अपने असाइनमेंट्स को सबमिट कर सकते हैं। तो आपका जो ASSIGNMENT SUBMISSION है वो आपका मई तक जारी रहेगा, जिसमें आप अपने असाइनमेंट्स को सबमिट कर सकते हैं। अगर ऐसा होता है कि किसी कारणों से आप अपने असाइनमेंट्स को सबमिट नहीं कर पाते या नहीं करते हैं तो आप एग्ज़ाम्स दे पाएंगे और आपका रिजल्ट भी डिक्लेयर किया जाएगा थ्योरी एग्ज़ाम का, जो कि आपके ग्रेड कार्ड में भी शो किया जाएगा। लेकिन ग्रेड कार्ड में उस सब्जेक्ट के आगे not completed ही लिखा रहेगा जब तक कि आपका असाइनमेंट का रिजल्ट वहां पर शो नहीं हो जाता, आपने अपने असाइनमेंट सबमिट नहीं कर दिए और उसमें पास नहीं हो गए, तब तक वो सब्जेक्ट कंप्लीट नहीं होता। ये बात जानने वाली है कि आपका असाइनमेंट जो है वो आपको सबमिशन करना कंपलसरी होता है। आप चाहे उसी समय ना करें, उसी आ, उसी टाइम पीरियड के अंदर ना करें, लेकिन फिर भी आपको चाहे लेट करे आपको करना कंपलसरी होता है। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए।